हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ETgyan पे। मेरा नाम है विनय। आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं flipkart पे जो dispatch breach लगता है उसके बारे में। सो, यहाँ पे आप देख सकते हो कि dispatch breach यहाँ पे शो कर रहा है। तो मैं आज आपको बताऊंगा कि ये क्यों लगता है dispatch breach flipkart के seller panel पे और आप इसको कैसे हटा सकते हो। तो कभी कभार ऐसा होता है कि आप अगर packet टाइम पे नहीं दे पाते हो, आपका packet टाइम पे pickup नहीं हो पाता है, या फिर कोई technical issue आ रहा है, या फिर courier boy आपके पास नहीं आया, तो उस केस में आपको यहाँ पे dispatch breach लग जाता है। तो इसको हटाने के लिए सिंपली flipkart के seller panel के अंदर आना है आपको और यहाँ पे हेल्प का जो टैब दिख रहा है इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद माई हेल्प सेंटर के ऊपर यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पे सर्च टॉपिक के अंदर आपको सर्च करना है इनकरेक्ट pickup रीअटेम्प्ट। यहाँ पे incorrect pickup reattempt are mark for my orders, तो इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे उसके बाद यहाँ पे आपको एक पूरा आर्टिकल सा दिख जाएगा। यहाँ पे आपको इसको नीचे स्क्रॉल करना है, आप इसको पढ़ भी सकते हो, आपको यहाँ से पता लग जाएगा किस तरीके से ticket रेस करना है। तो मैं यहाँ पे बता दूँ, नीचे की तरफ जब आप आओगे तो यहाँ पे आपको लिख, लिखा हुआ देखने को मिलेगा वाज दिस क्वेरी हेल्पफुल। तो यहाँ पे आप नो पे क्लिक करोगे तो पहले यहाँ पे ticket रेस करने का ऑप्शन आता था, अब यहाँ पे चेंज हो गया। तो अब आपको क्या करना है कि यहाँ पे आपको डाउनलोड फॉर्मेट का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करोगे यहाँ पे आपका एक एक्सेल फाइल डाउनलोड हो चुका है। इस एक्सेल फाइल में आपको ऑर्डर आइटम आईडी यहाँ पे डाल देनी है। तो यहाँ पे एक वन बाई वन आपको अपनी ऑर्डर आइटम आईडी जितने ऑर्डर पे आपको आरटीडी ब्रीच लगा हुआ है उन सबको यहाँ पे डाल देना है। उसके बाद इस फाइल को सेव करके यहाँ पे आपको अपलोड पर क्लिक करना है और उस फाइल को यहाँ पे अपलोड कर देना है। जैसे आप इस अपलोड के ऊपर क्लिक करोगे तो उसके बाद यहाँ पे ticket क्रिएशन टेम्पलेट यहाँ पे अपलोडेड सक्सेसफुली। अब आपको गेट स्टेटस पे क्लिक कर देना है। आपका जो ticket है वो यहाँ पे पता लग जाएगा आपको कि आपका ticket रेज हो गया और उसके बाद यहाँ से ticket आपका रेज हो जाता है। लेकिन अगर आपको ticket ही रेज करना है और आपको ticket रेज करने का ऑप्शन यहाँ से नहीं मिल रहा है तो आपको सिंपली क्या करना है कि flipkart का जो सेलर ऐप है उसके अंदर आपको जाना है और यहाँ पे जो थ्री लाइंस दिख रही हैं आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद जब नीचे की तरफ आपको स्क्रॉल करना है, जब नीचे की तरफ आप स्क्रॉल करोगे तो आपको यहाँ पे माई टिकट्स का ऑप्शन देखने को मिलेगा, आपको इसके ऊपर क्लिक कर देना है। उसके बाद क्रिएट के ऊपर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप क्रिएट के ऊपर क्लिक करोगे तो यहाँ पे आपको सेलर परफॉर्मेंस इसके ऊपर क्लिक कर देना है। तो मैं यहाँ पे सेलर परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करूँगा और जैसे मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा तो यहाँ पे मुझे ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो मैं सेलर परफॉर्मेंस के ऊपर क्लिक करता हूँ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे R T D breach query complaints यहाँ पर एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, R T D breach queries complaint, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है और यहाँ पे आप अपनी डिटेल्स को यहाँ पे फिल कर सकते हो कि आपको आरटीडी जो ब्रीच लगा है वो गलत लगा हुआ है और यहाँ से आपका आरटीडी ब्रीच है वो रिमूव हो जाता है अगर आपकी गलती नहीं है तो। तो ये था एक छोटा सा वीडियो और I hope आपको ये वीडियो पसंद आई हो। आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही है। अगर आपके लिए वीडियो इन्फॉर्मेटिव रही है तो वीडियो को लाइक कीजिए और अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी दबाइए।